हिमाचल प्रदेश में 19 मई को लोकसभा के आखिरी 7वें चरण का चुनाव होना है। पूर्व सीएम वीरभद्र सिंह शिमला के ठियोग में CONGRESS उम्मीदवार कर्नल शांडिल के पक्ष में प्रचार करने के लिए पहुंचे, जहां पर उनकी Khabrain Abhi Tak के ब्यूरो चीफ उमेश शर्मा ने की खास बातचीत। अपनी बातचीत में उन्होंने हिमाचल प्रदेश की चारों सीटों पर जीत का दावा किया।
हिमाचल प्रदेश में आगामी 19 तारीख को आखिरी दौर में मतदान होना है। हमारे साथ खुद वीरभद्र सिंह मौजूद है, आइए जानते हैं। सर, लगभग आखिरी दौर का चुनाव आ गया है, 19 तारीख को मतदान होना है। आप सब जगह घूमे हैं, आपको ये चुनाव कहाँ दिखता है, CONGRESS को कहाँ आप देखते हैं?
देखो, हमको तो सारा सब बाग नजर आता है। To be practical, I think we can easily win 3 seats. पक्का। एक किस्मत ने एक साथ दिया तो 4 हो जाएंगे।
आपको क्या लगता है सर, आखिरी दौर का मतदान होना है, पूरे देश भर में रिपोर्ट्स आ रही है, आप CONGRESS को आज हिमाचल,
बात है देश की बात तो मैं चाहता नहीं, मैं हिमाचल से बाहर कहीं कहीं गया नहीं, मगर हिमाचल प्रदेश में 4 सीटें हैं। हमें पूरी उम्मीद है कि हम चारों सीटें जीतेंगे और ये हमारी उम्मीद है। But always there can be some changes also little bit, हमें that can't be ruled out.
Modi ji कहते हैं कि CONGRESS ने देश का नुकसान किया है, 5 साल मुझे देश को बनाने में लगे हैं, 5 साल मुझे देश विकास के लिए और चाहिए। आपको क्या लगता है?
5 साल इस उनके लगे हैं देश को बिगाड़ने के लिए, है ना? हाँ, लोगों का हलवा बना दिया, अपने राजनीतिक विरोधियों के विरुद्ध कार्रवाई की है ना। क्योंकि मैंने हिमाचल प्रदेश क्रिकेट एसोसिएशन के में जो गलतियां हुई हैं, कमियां हुई हैं, वो इंगित की, उसके बदले में मैं आज सीबीआई का मुकदमा भुगत रहा हूँ। ये उनकी सरकार है।
प्रदेश के मुख्यमंत्री के खिलाफ वीरभद्र सिंह नहीं बोलते हैं, आपको क्या लगता है? आज चुनाव का दौर है, आप प्रदेश के मुख्यमंत्री को किस तरह से आंकते हैं, उनका 1.5 साल का कार्यकाल किस तरह से देखते हैं, क्या हिमाचल प्रदेश में उनके कार्यकाल को लेकर भी लोग मतदान करेंगे?
बात यह किस बात से करेंगे? हो सकता है कि उनके जो क्षेत्र है जहाँ से एमएलए हैं, वहाँ के लोग प्रेरित हुए हैं कि हमारे इलाके का आदमी मुख्यमंत्री बना है, हम उसको वोट देंगे, मगर ये भावना सारे प्रदेश में नहीं है।
देश में आजकल डिस्कोर्स बदला है, भाजपा कहते हैं, मोदी जी कहते हैं कि राम रक्षा और राष्ट्रवाद और जो सर्जिकल स्ट्राइक, सेना का सम्मान, ये बहुत बड़ा मुद्दा होगा। आपके शिमला से जो प्रत्याशी है कर्नल शांडिल, वो भी एक सैनिक है, आपको क्या लगता है कि ये मुद्दा इन चुनाव में रहेगा क्या?
नहीं होगा, बिल्कुल नहीं होगा। और जो सर्जिकल स्ट्राइक को जो ये सर्जिकल स्ट्राइक को बेचना चाहते हैं और उसके नाम पर वोट हासिल करना चाहते हैं, ये बिल्कुल गलत है।
कैमरामैन आशीष चौहान के साथ उमेश शर्मा, Khabrain Abhi Tak, ठियोग, शिमला।